हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? या देवी सर्वभूतेषु विद्यारूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। तो आपका हमारे चैनल पर स्वागत है।
दोस्तों
Class ninth exercise 7.1 triangles, question number third. AD and BC are equal perpendicular to a line segment AB in figure, figure में दिखाया हुआ है। Show that CD bisects AB. एक रेखाखंड AB पर AD और BC दो बराबर, बराबर भी लिखा है, ध्यान रखना है, लंब रेखाखंड है, लंब भी हैं बराबर भी हैं। दर्शाइए CD रेखाखंड AB को समद्विभाजित करता है। ठीक है, देखिए ये फिगर हमें विजिबल नहीं होगी, हम अपनी फिगर दोबारा बना लेते हैं। और फिगर बनाने में देखिए हम यहाँ से ये लाइन हम BC ले लेते हैं और ये लाइन हम यहाँ AB ले लेते हैं और इधर से लाइन हम यहाँ से ये एक्सटेंड कर लेते हैं इसको। और उसके बाद यहाँ ज्वाइन करा दें। ठीक है, ये हमारे पास फिगर बन जाएगी कंप्लीट। हम ठीक है, अब आप देख पा रहे होंगे इनकी हम नेमिंग कर लेते हैं। ये हमें दिया है ए, ये हमारे पास है बी, ये सी, ये डी और ये ओ। ठीक है, अब यहाँ पे इन्होंने ए डी और बी सी जो है वो बराबर बताए हैं, बराबर लंब है, तो आप ऐसे निशान लगा सकते हैं ए डी और बी सी। अब यहाँ लिख लीजिए गिवन क्या है, उस चीज़ को लिख लेते हैं सबसे पहले। गिवन यानी कि दिया है, और क्या दिया है, सबसे पहले क्या दिया है इन्होंने, आप यहाँ देख सकते हो कि दोनों एक तो राइट एंगल हैं, नंबर वन इसको दे देते हैं, इसको हम दे देते हैं two. Angle one is equal to angle two is equal to ninety degree. मैंने दोनों बातें लिख दी, बराबर भी हैं और ये 90 डिग्री। ठीक है, और दूसरी बात क्या दी हुई है, BC is equal to AD। ठीक हो गया, और प्रूफ यहाँ पर सिद्ध क्या करना है हमने, देखो इन क्वेश्चनों में आपने सब कुछ यहीं से लिखना होता है, कोई एक आधा पॉइंट आपने अपने माइंड से लगाना है। आपने प्रूव करना है कि सी डी रेखाखंड ए बी को बाइसेक्ट करता है। तो हम इसको कैसे लिखेंगे कि ओ ए सी डी रेखाखंड ए बी को बाइसेक्ट करता है, यानी कि ओ ए बराबर ओ बी हमने प्रूव करना है, ठीक है। और प्रूफ में क्या आएगा हमारे पास, प्रमाण क्या है, जिन दो ट्रायंगल्स की बात करनी है आप उनको लिख लेंगे। हम यहाँ लिखेंगे ट्रायंगल ओ ए डी और triangle O B C. In triangle O A D and triangle O B. अब देखिए एंगल टू एंड वन इक्वल है, क्योंकि ओ ए डी में एंगल टू दिया हुआ है और वहां पर एंगल वन है, और दोनों नाइन्टी नाइन्टी के हैं इसलिए इक्वल है, गिवन भी हैं, दोनों बातें हो सकती हैं इसमें, ठीक है। और उसके बाद हम लाइन लिख देंगे, लाइन ये ए डी और यहाँ पर बी सी, लाइन ए डी और बी सी ये भी इक्वल है, ये भी हमें गिवन है, ठीक है ना, ये हमें गिवन है तो आपको अच्छे से पता ही है। और यहाँ पे एक एंगल हम और ले लेते हैं, इसको थ्री दे देता हूँ, इसको फोर दे देता हूँ, हम लिखेंगे angle three and angle four are vertically opposite angle है, शीर्षाभिमुख कोण है ये, ठीक है, ये दोनों बराबर हो गए। अब क्या हो गया देखिए, ये भी उसमें हमारे पास दो एंगल्स और साइड मिल गई, दो एंगल बराबर है, तीसरा अपने आप बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो हम यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, triangle O A D is congruent to triangle, ठीक है। और कारण क्या हो जाएगा, इसको आप साइड एंगल साइड भी दे सकते हो, आर एच एस भी बोल सकते हो, एंगल एंगल साइड भी बोल सकते हो, ये भी आपने ध्यान रखना, क्योंकि जब दो एंगल्स बराबर हैं तीसरा ऑटोमेटिकली बराबर हो जाएगा, तो दो एंगल और इसके बीच की भुजा अपने आप बराबर बन जाएगी। तो यहाँ हमारे पास क्या आ गया, एंगल एंगल और एंगल एंगल साइड रूल से ये कॉन्ग्रेंट आ गई। हमने प्रूव तो क्या करना है कि O A is equal to O B, अगर ये कॉन्ग्रेंट हैं इनके कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट भी बराबर होंगे, और ये आ जाएगा हमारे पास CPCT, corresponding parts of congruent triangle, सर्वांगसम त्रिभुजों के संगत भाग बराबर होते हैं, और इसीलिए ये वाला भाग ओ ए जो है ओ बी के बराबर आ जाएगा। और यहाँ लिख देते हैं हैंस प्रूफ इति सिद्धम, ठीक है। ये क्वेश्चन थर्ड हमारा यहाँ कंप्लीट हो जाता है। Please like, share and subscribe my channel. Thank you. Have a nice day.
रूप है।
तू आरंभ तू ही अंत, तू सृष्टि का रचयिता मेरे भोलेनाथ जी, नाथ जी।